Hey there and welcome to WsCube Tech, myself Bhagirath Giri और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Laravel के अंदर राउट्स को कैसे ग्रुप किया जाता है। सो गाइस देखिए, जब भी हम लोग किसी एक मॉड्यूल पे काम करते हैं, किसी एक पर्टिकुलर मॉड्यूल पे काम करते हैं, तो उस मॉड्यूल में एक राउट जो होता है वो फिक्स होता है, यानी एक राउट के अंदर कोई भी एक पर्टिकुलर स्लग या कोई भी एक पर्टिकुलर पैरामीटर फिक्स होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम अपने इस प्रोजेक्ट को ओपन करते हैं, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ P H P artisan serve. Okay, तो P H P artisan serve करते ही इस डोमेन पर हमारा ये, इस पोर्ट पर हमारा प्रोजेक्ट रन हो रहा है। अब देखिए इसमें हम लोग एक कस्टमर नाम के मॉडल पे काम कर रहे हैं, कस्टमर नाम के मॉड्यूल पे काम कर रहे हैं। तो अगर आप इस सीरीज को पूरी तरीके से फॉलो कर रहे हो तो आपने कई बार देखा होगा इस कस्टमर मॉड्यूल को, बट अगर आपने नहीं भी देखा है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो ये कस्टमर नाम का मेरा सबसे पहला पेज खुलता है, जो स्लैश कस्टमर करके ये पेज खुलता है, और यहाँ पर आप देख सकते हो ये डेटा है, ठीक है। देन जब मैं ऐड पे क्लिक करता हूँ तो ऐड और स्लैश में क्रिएट नाम से ऊपर यूआरएल बन रही है। आप ऊपर यूआरएल को देखते जाइए, बैक करता हूँ मैं, कस्टमर फिर ऐड स्लैश कस्टमर, ओके। और जब भी हम लोग इस तरीके से कोई भी काम करते हैं, जैसे अगर मैं ट्रैश पे क्लिक करता हूँ, यहाँ से मैंने ट्रैश पे क्लिक किया, तब भी क्या हो रहा है, कस्टमर स्लैश ट्रैश नाम की यूआरएल हिट हो रही है। मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ से हिट हो रही है वो। तो web dot P H P open कर लेते हैं अपन, और web dot P H P में यहाँ पर देखिए ये यूआरएल्स बनी हुई है, customer slash create slash delete slash force delete restore update, ठीक है, ट्रैश, ये सारी की सारी राउट्स हमारे पास बनी हुई है। अब हमें क्या करना है, हमें इन राउट्स के इस प्रीफिक्स को या इन सारी राउट्स को एक ग्रुप में रखना है। तो उस चीज के लिए Laravel आपको प्रोवाइड करता है Laravel Grouping, ठीक है। तो Route Grouping में आपको क्या करना होगा, इधर लिखना होगा राउट और, और यहाँ पर आपको लिखना होगा ग्रुप, ओके। और इस ग्रुप के अंदर आपको एक फंक्शन लिखना है, ठीक है, एनोनिमस फंक्शन है, कोई नाम नहीं होगा इस फंक्शन का। और उस फंक्शन के अंदर आप क्या करेंगे, ये पूरा पूरा जो ग्रुप है कस्टमर नाम का, इसको यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है। तो ये एक ग्रुप के अंदर सारे के सारे राउट्स आ गए, ओके। अब वापस चलते हैं इधर, रिफ्रेश करते हैं और देखते हैं कि सारी चीजें एज इट इज काम कर रही है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पर ये कुछ प्रॉब्लम दिखा रहा है, एक बार हम लोग इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर लेते हैं। तो ये एरर जो है वो क्या कह रही है कि आर्ग्यूमेंट, जो फर्स्ट आर्ग्यूमेंट होता है वो क्या होना चाहिए, एक एरे होना चाहिए, ओके। तो यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को एक एम्प्टी एरे डालना है और यहाँ पर कॉमा लगा देना, ठीक है। तो ग्रुप नाम का ये जो आपका मेथड है राउट के अंदर, तो ये क्या करता है, दो आर्ग्यूमेंट्स लेता है आपसे। जो पहला आर्ग्यूमेंट होता है वो होता है आपका एक एरे, जिसके अंदर आप मिडलवेयर्स की डिटेल्स पास कर सकते हो, प्रीफिक्स वगैरह सारी चीजें पास कर सकते हो। बट वो अगर हमको पास नहीं करनी है तो हम इसको क्या करेंगे, एक एम्प्टी एरे छोड़ देंगे और फिर आगे हम लोग यहाँ पर फंक्शन लिखेंगे और फंक्शन के अंदर ये सारे राउट्स रख देंगे, ठीक है। अब ये तो हो गया हमारा पहला काम, और रिफ्रेश करते हैं एक बार। देखिए अब रिफ्रेश करने के बाद क्या हो रहा है, ये सारे राउट्स एज इट इज काम कर रहे हैं। मैं फिर से आपको ऐड पर क्रिएट पर ले जाकर दिखा देता हूँ। देखिए कस्टमर वाले पेज पर चलते हैं हम लोग फिर से, सभी राउट्स जो है वो एज इट इज वापस सही से काम कर रहे हैं। ट्रेस करके देख लेते हैं, ट्रेस में भी राउट सही काम कर रहा है। अब हमें क्या करना है, हमें इन सभी के प्रीफिक्स को जो है वो यहाँ से हटाकर, मतलब सभी में प्रीफिक्स कस्टमर ही है, तो यहाँ से हटाकर हम लोग इधर डाल देंगे। तो इधर लिख देते हैं हम लोग प्रीफिक्स, ओके, एंड प्रीफिक्स के अंदर ये डाल देते हैं हम लोग कस्टमर नाम से, ये प्रीफिक्स है हमारा, ठीक है। और फिर यहाँ पर से सारी चीज़ें हटा देते हैं। तो ये जितना भी आपने कस्टमर लगा रखा है इसको आप हटा दीजिए, और यहाँ पर से भी ये कस्टमर हटा देना है। सब जगह से क्या करना है, कस्टमर जो है वो हटा देना है इधर से, ठीक है। और ओके, तो अब देखिए प्रीफिक्स हमारा हो गया स्लैश कस्टमर, और अब रिफ्रेश करते हैं एक बार। और अब हम लोगों ने क्या किया है, एक प्रीफिक्स लगाया है स्लैश कस्टमर नाम से, ठीक है। अब ये प्रीफिक्स क्या करेगा, हर जगह पर यहाँ अपने आप लग जाएगा। जैसे अगर आप ऐड वाले पेज पर जाते हो, आपने ऐड के लिए क्लिक किया तो क्रिएट कस्टमर स्लैश क्रिएट, तो अब देखिए ये जो क्रिएट है उसके आगे मैंने कोई प्रीफिक्स नहीं लगा रखा, बट वो ऑटोमेटिक क्या कर रहा है, ऊपर से प्रीफिक्स उठा रहा है। अब मुझे कहीं कर अगर ये कस्टमर हटाकर यूजर करना हो तो मैं सिर्फ एक बार ऊपर यूजर करूंगा और मैं यहाँ पर रिफ्रेश करूंगा। बैक चलते हैं एक बार, और बैक चल के इधर चलते हैं और कस्टमर को हटाकर सिर्फ यूजर कर देते हैं, ठीक है। तो यूजर करते ही वो यूआरएल लोड हो जाएगा, यूजर स्लैश क्रिएट करते ही क्या होगा, तो वो फिर से यूआरएल लोड हो जाएगा। तो मतलब आपको एक जगह पर ही प्रीफिक्स चेंज करना है, वो सभी जगह पर हो जाएगा। अब नेक्स्ट वीडियो में जब हम लोग मिडलवेयर्स पढ़ेंगे तब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ मिडलवेयर्स भी असाइन कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको सिंपली लिखना होगा मिडलवेयर, और फिर मिडलवेयर में आपको एक एरे पास कर देना है। अगर आप मल्टीपल मिडलवेयर पास करना चाहते हो या सिंगल मिडलवेयर पास करना चाहते हो, और यहाँ पर आप मिडलवेयर लिख सकते हो, ठीक है। तो मिडलवेयर का जो कंसेप्ट है वो हम लोग नेक्स्ट एक वीडियो में देखेंगे कि मिडलवेयर क्या होता है, कैसे बनाया जाता है और कैसे यूज करते हैं और क्यों यूज करते हैं। सो आई होप गाइस ये कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। That's it for this video, thank you so much for watching.